अस्सलाम वालेकुम and welcome to lecture number two of Facebook advertisement. Uh, in this lecture basically we will cover some of the important uh, terminologies related to Facebook ads, uh, जिनमें सबसे पहले uh, जो important पैरामीटर है फेसबुक एड को एनालाइज करने का वो है इम्प्रेशन। तो आपको ये पता होना चाहिए कि फेसबुक uh, की टर्म्स में इम्प्रेशन किसे हम बोलते हैं। तो मैं आपको एक लाइव एग्जांपल एक फेसबुक एड से ये क्लियर कर देता हूँ कि ये मेरे सामने एक फेसबुक एड नज़र आ रहा है आपको। तो इसमें अगर मैं स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ और मेरे सामने ये एड एक दफ़ा मुझे नज़र आया, चाहे मैं उसके साथ इंगेज हूँ, चाहे मैंने ये ये एड जो है वो देखा है या ख़ुद इग्नोर किया है, डजेंट मैटर। जस्ट आपके सामने या आप स्क्रॉल डाउन कर रहे हैं और आपके स्क्रीन पे ये एक दफ़ा अपीयर हो गया, तो इसका मतलब है फेसबुक आपके एड का एक इम्प्रेशन काउंट कर लेगा। Let's say आपने आप दोबारा अपने न्यूज़ फीड पे गए और आपने दोबारा यही एड देखा या दस दफ़ा देखा या बीस दफ़ा देखा, तो जितनी बार भी आप सेम एड देखोगे तो फेसबुक उतना ही इम्प्रेशन काउंट करेगा। जबकि reach में क्या होता है, अगर सिंगल पर्सन अगर सेम एड बीस दफ़ा भी देखे तो वो सिंगल reach काउंट होता है। तो इसका अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूं reach एंड इम्प्रेशन में, तो reach जो है वो यूनिक होता है और जो इम्प्रेशंस हैं वो यूनिक नहीं होते। मीन्स कि अगर आप सिंगल एड दस दफ़ा देख रहे हैं तो आपका इम्प्रेशन जो काउंट होगा वो दस इम्प्रेशन काउंट होंगे, जबकि reach जो है वो सिंगल काउंट होगा, क्योंकि फेसबुक जो आपको चार्ज करता है वो इम्प्रेशन पे करता है। तो इसलिए इम्प्रेशन और reach के दरमियान डिफरेंस आपको जानना निहायत ज़रूरी है। अगर मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल दूं तो इस एड में आप देख सकते हैं कि इस एड की reach जो आई है वो तकरीबन सिक्सटीन हंड्रेड है और इम्प्रेशंस जो हैं वो ट्वेंटी थ्री हंड्रेड है। तो इसमें आपको डिफरेंस पता चल रहा है कि ये एड जो है वो तकरीबन सोलह सौ यूनिक लोगों तक ये एड पहुंचा है और उन सोलह सौ में से किसी ने दो दफ़ा देखा होगा, किसी ने तीन दफ़ा देखा होगा, तभी इम्प्रेशंस जो हैं वो reach से ज़्यादा हैं। तो इसका क्लियर मतलब है कि reach जो आपके पास आएगा वो यूनिक होगा। एक बंदे ने अगर दस दफ़ा उस एड को अगर देखा है तो वो reach एक ही काउंट होगा, क्योंकि वो सिंगल पर्सन है, यूनिक पर्सन है। जबकि इम्प्रेशंस जो है वो अगर सिंगल या यूनिक पर्सन ने बार बार अगर उस एड को देखा है तो वो जितनी दफ़ा भी वो एड को देखेगा उतने ही उसके इम्प्रेशंस काउंट होंगे। तो ये था reach एंड इम्प्रेशंस का डिफरेंस। इसके बाद जो नेक्स्ट पैरामीटर है, जो नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है जो कि हम यूज़ करते हैं फेसबुक के एड रिज़ल्ट को एनालाइज करने के लिए, वो है C P M. C P M means cost per thousand impressions. इसका मतलब ये है कि फेसबुक ने आपको कितना चार्ज किया है एक हज़ार इम्प्रेशंस आपको दे के। एक हज़ार इम्प्रेशंस मीन्स कि आपकी एड को फेसबुक ने लोगों के न्यूज़ फीड पर एक हज़ार दफ़ा दिखाया है। तो ये सी पी एम जितना लो होगा उतनी आपकी एड की क्वालिटी अच्छी होगी। तो हमारी जितने भी मार्केटर्स हैं उनकी कोशिश यही होती है कि उनका जो सी पी एम है वो लो हो। इस एड में आप देख सकते हैं सी पी एम जो निकला है वो है दो सौ छब्बीस रुपये। इसका मतलब ये है फेसबुक ने इस एड को लोगों की न्यूज़ फीड पे चलाया है एक हज़ार दफ़ा और उसका जो फेसबुक ने मुझसे चार्ज किया है वो दो सौ छब्बीस रुपये है। अब ये अमाउंट जितनी भी कम होगी उतना एडवर्टाइज़र के लिए फ़ायदेमंद है। लेट से अगर ये अमाउंट इसके हाफ चार्ज हुई होती तो ज़ाहिरी बात है कि इतने दो सौ छब्बीस रुपये में मैं दो हज़ार इम्प्रेशन रिसीव कर सकता था, जबकि यहाँ पे मुझे एक हज़ार इम्प्रेशन जो मिले हैं वो दो सौ छब्बीस रुपये में है। तो हम डिफरेंट टेक्निक्स अप्लाई करते हैं ताकि हमारा सी पी एम जो है वो लो से लो की तरफ जाए। चूँकि अब जितना भी हाई सी पी एम होगा उतना ही ज़्यादा हमें फेसबुक चार्ज करेगा। तो वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से आपका सी पी एम लो हो सकता है, वही जो फैक्टर्स हैं वो आगे चल के एक एक करके मैं आपको बताऊंगा कि आपने अपने एड एड की क्वालिटी कैसे मेंटेन करनी है, कैसे आपने एड की क्वालिटी अच्छी रखनी है ताकि आपको फेसबुक जो इम्प्रेशंस पे चार्ज करे, जो आपका सी पी एम हो वो लो आए, ताकि आप कम पैसों पे ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्रेशंस गेन कर सकें। तो यही चीज़ें जो हैं वो इसी कोर्स में मैं आपको हर एक फैक्टर बताऊंगा कि कौन कौन सी बेस्ट प्रैक्टिसेस आपने फॉलो करना है जिसकी वजह से आपको फेसबुक जो इम्प्रेशंस देगा वो निहायत ही चीप होंगे। वो डिफरेंट किस्म की स्ट्रेटजीज़ हो सकती हैं, वो डिफरेंट किस्म के जो फेसबुक की रिकमेंडेशंस हैं एड के हवाले से, वो सब हम इसी कोर्स में डिस्कस करेंगे ताकि आपको आ, कम पैसों पे ज़्यादा reach मिल सके। नेक्स्ट जो पैरामीटर है जो कि हम कंसिडर करते हैं फेसबुक एड की परफॉर्मेंस मॉनिटर करने के लिए या एनालाइज करने के लिए, वो है कॉस्ट पर रिजल्ट। Let's say आप शूज़ बेचना चाह रहे हैं फेसबुक एड रन करते हुए, आपका एक शूज़ जो है वो सेल आउट हो चुका टू डॉलर में। After spending two dollar budget on Facebook ad आपका एक जूता बिक गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको एक रिजल्ट कब मिला, जब फेसबुक एड पे टू डॉलर स्पेंड हो चुका। तो इस केस में कॉस्ट पर रिजल्ट क्या होगा, two dollar. Cost per result भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, इसे भी आपको कंट्रोल करना पड़ता है ताकि कम से कम आपका जो है वो एड बजट लगे और आपको मैक्सिमम सेल जनरेट हो। यहाँ पे प्रैक्टिकली आप देख सकते हैं कि कॉस्ट पर रिजल्ट इस एड का one point six eight रुपीज़ आया है। चूँकि ये पर पोस्ट एंगेजमेंट जो आपका फेसबुक एड का गोल होता है उस हिसाब से कॉस्ट पर रिजल्ट आता है। मींस के इस जो ये जो स्पेसिफिक एड है इसमें मेरा गोल जो था वो पोस्ट एंगेजमेंट था, न कि सेल करना था। Let's say अगर यहाँ पे अगर मैं कोई कमर्शियल प्रोडक्ट प्रमोट कर रहा होता तो यहाँ पे कॉस्ट पर रिजल्ट जो था वो परचेज़ का होता। क्योंकि ये जस्ट मैंने एक एंगेजमेंट एड चलाई चलाई थी तो उस वजह से जो पर एंगेजमेंट मुझे कॉस्ट पड़ रही है वो one point six eight P K R है। इसी तरह नेक्स्ट जो पैरामीटर है वो क्लिक्स का है। फॉर एग्जांपल आप ई कॉमर्स का स्टोर रन कर रहे हैं और आपने कंपेन जो है वो ट्रैफिक की रन की हुई है और आप ये जानना चाहते हैं कि आपका आ, आपने जो पोस्ट लगाई हुई है उसके आ, उसके बैक एंड पे जो आपने लिंक क्रिएट किया हुआ है जो कि आप अपने ई कॉमर्स स्टोर पे ट्रैफिक भेजना चाह रहे हैं उस पर टोटल क्लिक्स कितने आए हैं, तो उसको एनालाइज करने के लिए जो पैरामीटर हम यूज़ करते हैं वो है क्लिक्स ऑल का। नेक्स्ट टर्म है सी पी सी का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। सी पी सी हम बोलते हैं cost per click. For example उसी एग्जांपल को मैं आगे लेके चलता हूँ। आपने ट्रैफिक कंपेन जो है वो रन की हुई है और आप ये जानना चाह रहे हैं कि आपके ट्रैफ जो आपका जो एक लिंक है वो उसकी कॉस्ट कितनी आप पे कर रहे हैं फेसबुक को, तो वो इस चीज़ को इस चीज़ को हम इधर से एनालाइज करते हैं कॉस्ट पर क्लिक से। Let's say example के तौर पे टोटल जो क्लिक्स आए हैं वो टेन आए हैं और आपकी जो स्पेंडिंग हुई है उन क्लिक्स पे वो टेन डॉलर है। तो आप किस तरह सी पी सी कैलकुलेट करेंगे? टोटल अमाउंट डिवाइड बाय जो आपको टोटल क्लिक रिसीव हुए हैं। इस केस में ten divide by ten one dollar, जो एक क्लिक की कॉस्ट आपको आ, पे करना पड़ी है वो है वन डॉलर। Let's say दूसरे सिनारियो में अगर आपको टेन डॉलर आपके स्पेंड हुए हैं और टोटल क्लिक्स जो आपको मिले हैं वो ट्वेंटी मिले हैं, तो उस केस में आपको एक क्लिक कितने का पड़ा? तो आप सिंपली डिवाइड करें ten dollar divide by twenty, तो इस सूरत में आपको ज़ीरो पॉइंट फाइव डॉलर का एक क्लिक पड़ा है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर है वो है C T R, means click through rate. Click through rate को अगर एग्जांपल के तौर पर मैं समझाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एक पोस्ट है, स्पॉन्सर्ड पोस्ट है। Let's say Facebook ने इसे वन थाउजेंड टाइम लोगों के न्यूज़ फीड पे अपीयर किया है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसे जो इम्प्रेशन मिले हैं वो वन थाउजेंड मिले हैं। तो उन इम्प्रेशंस में से इसे क्लिक कितना मिला है? अगर वन थाउजेंड इम्प्रेशन मिले हैं और वन थाउजेंड ही अगर क्लिक आए हैं तो इसका मतलब क्या है कि C T R is one hundred percent. लेकिन लेट से अगर मैं एक एग्जांपल के तौर पे इस ये कंसिडर करूं कि इसे एक थाउजेंड इम्प्रेशन के बदले फिफ्टी क्लिक्स मिले हैं, तो तब सी टी आर क्या होगा? तो इसे हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? तो उस केस में फिफ्टी क्लिक्स और टोटल नंबर ऑफ़ इम्प्रेशंस इसे कितने मिले हैं, वन थाउजेंड, और ये कितना आ गया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। और इसे अगर मैं परसेंटेज की फॉर्म में कन्वर्ट करूं तो ये फाइव परसेंट, इसका मतलब ये है कि ये फाइव परसेंट इसका सी टी आर है। अमूमन जो अच्छा सी टी आर समझा जाता है वो टू टू फाइव परसेंट है। अगर आपका C T R click through rate two percent से बिलो है तो इसका मतलब ये है कि आपकी एड की क्वालिटी अच्छी नहीं है। वो क्या क्या पैरामीटर्स हैं जिसकी वजह से आपका सी टी आर अच्छा आएगा, वो पैरामीटर्स आगे चल के इंशाल्लाह वन बाय वन हम सीखेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर है वो है quality ranking, engagement rate ranking and conversion rate ranking. ये नहायत ही अहम पैरामीटर है जिसमें फेसबुक आपको चार्ज करता है। अगर आपके ये तीनों पैरामीटर्स अच्छे नहीं हैं तो आपको फेसबुक बहुत ज़्यादा चार्ज करेगा। मींस आपके जो इम्प्रेशंस होंगे वो नहायत कॉस्टली होंगे। Let's say अगर एडवर्टाइज़र वन है, उसके क्वालिटी रैंकिंग का जो स्कोर है वो टेन में से एट है, इसका भी एट है, इसका नाइन है, और दूसरा जो एडवर्टाइज़र टू है उसके ये सारे स्कोर जो हैं वो कम हैं, बिलो फाइव हैं। तो एडवर्टाइज़र वन को जो वन थाउजेंड इम्प्रेशन फेसबुक देगा वो वन डॉलर में देगा let's say, और जो एडवर्टाइज़र टू है जिसमें जिसके ये तीनों पैरामीटर्स जो हैं वो आ, वो ख़राब है, तो उस केस में फेसबुक वही वन थाउजेंड इम्प्रेशन इसे फाइव डॉलर में देगा। मीन्स कि एक को फेसबुक इम्प्रेशन सस्ते में दे रहा है, वो किस वजह से दे रहा है? क्योंकि उसकी एड की क्वालिटी अच्छी है। उसने जो एड एड जो वो चला रहा है, लोग उस पर लाइक्स कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं, उन्हें उसे मैसेज कर रहे हैं, तो ये पैरामीटर भी उसका अच्छा हुआ। और तीसरा, फॉर एग्जांपल उसने शूज़ बेचने का एड लगाया हुआ है और जो फेसबुक की ऑडियंस है वो कन्वर्ट हो रही है, उसके शूज़ ख़रीद रही है। एज ए रिज़ल्ट फेसबुक उसे रिवॉर्ड किस में देगा, उसके जो इम्प्रेशंस होंगे वो नहायत सस्ते उसे मिलेंगे। तो हमारी कोशिश यही होती है कि हम अपने एड क्वालिटी एड की जो क्वालिटी है वो बेहतर से बेहतर बनाएं, और इंगेजमेंट एंड इंगेजमेंट किस तरह बेहतर बनेगी, जब आप राइट ऑडियंस के सामने अपना जो पोस्ट है जिसे आप एडवर्टाइज़ कर रहे हो वो आ, अपनी एड शो करवाएं। अगर आपकी टारगेटिंग गलत है तो लोगों का इंटरेस्ट नहीं होगा, तो लोग इंगेज नहीं होंगे। अगर लोग इंगेज नहीं होंगे तो ये जो स्कोर है वो आपका कम होगा और अल्टीमेटली कन्वर्जन जो है वो भी कम होगी, जिसकी वजह से आपके इम्प्रेशंस जो होंगे वो नहायत कॉस्टली होंगे। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं कि ये जो स्पेसिफिक एड है इसकी क्वालिटी रैंकिंग एवरेज है और एंगेजमेंट भी जो है वो एवरेज है, जबकि कन्वर्जन रेट रैंकिंग जो है वो बिलो एवरेज है। उसकी वजह यह है कि मैं कोई चीज़ सेल नहीं कर रहा, मैं मैंने इंगेजमेंट एड रन की हुई है। अगर मैं कुछ सेल कर रहा होता और उसमें परचेजेस आ रही होती, फेसबुक डिटेक्ट करता और यहाँ ये जो स्कोर है वो भी एवरेज हो जाता, और एवरेज से आगे जैसे जैसे टाइम पास होता, फेसबुक के पास डेटा ज़्यादा आता, तो ये आहिस्ता आहिस्ता इसकी इम्प्रूवमेंट होती रहती। अब अगर ये लेट से क्वालिटी रैंकिंग जो है ये बिलो एवरेज होती तो ये अलार्मिंग सिचुएशन था। तो मुझे इस केस में क्या करना चाहिए होता कि मैं इस जो एड है इसको मज़ीद ऑप्टिमाइज़ करूं। लेट से इस एड कॉपी बेहतर नहीं है, ये पिक्सेलेटेड है, उसे मैं ठीक करूं। तो और भी ज़्यादा फैक्टर हैं इसमें, वो आगे चल के हम डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह। इसी तरह अगर आप चाहते हैं कि आप इंगेजमेंट को गेज कर सकें तो ये सारे जितने भी एट्रीब्यूट्स हैं ये आ, ये इंगेजमेंट को मॉनिटर करने के लिए काम आएंगे। जैसे कि पेज इंगेजमेंट है, पेज लाइक्स है, ये सेल्फ डिफाइंड एट्रीब्यूट्स हैं, इन्हें समझाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने कोई कैंपेन रन की है अपने फेसबुक पेज को प्रमोट करने के लिए तो यहाँ से आप इस पैरामीटर से आप पेज लाइक्स आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आप आपके पेज को कितने लाइक्स मिल चुके हैं, कितने पोस्ट कमेंट्स आ चुके हैं, कितना इंगेजमेंट इंगेजमेंट में सारा कुछ आ जाता है, कमेंट्स, मैसेजिंग, लाइक्स जितने भी हैं वो पोस्ट इंगेजमेंट से गेज कर सकते हैं। इसी तरह आप कितने आपके पोस्ट लोगों ने सेव किए हैं, कितने शेयर किए हैं, तो ये सारी चीज़ें सेल्फ डिफाइंड हैं, ये आप देख लें और आप इसे यूज़ कर सकते हैं अपनी फेसबुक की इंगेजमेंट फाइंड करने के लिए। अगर लेट से आपने अपना कोई पोस्ट आ, पोस्ट प्रमोट किया है या अपना जो पेज प्रमोट किया है उसको मॉनिटर करने के लिए वो कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है, उसको एनालाइज करने के लिए ये पैरामीटर्स जो हैं, ये जो एट्रीब्यूट्स हैं, इनको देख के आप एनालाइज कर पाएंगे कि आपका जो कैंपेन है वो कितना अच्छा काम कर रहा है। इसी तरह आप इंगेजमेंट लेवल पे कॉस्ट भी चेक कर सकते हैं कि आपकी जो इंगेजमेंट आ रही है, मींस के कोई कमेंट आया है, कोई आ, कोई लाइक आया है, कोई मैसेज आया है, उसकी कॉस्ट कॉस्ट कितनी है, एक कमेंट या एक लाइक पे आपकी फेसबुक आपको कितना चार्ज कर रहा है, तो वो इस एट्रीब्यूट से आप चेक कर सकते हैं। मैसेजेस को भी आप मॉनिटर कर सकते हैं। Let's say आपने कोई कैंपेन रन की है, उसमें आपने उस कैंपेन को ऑप्टिमाइज़ किया है मैसेजेस पे, आप चाहते हैं कि आपकी जितनी भी ऑडियंस पोस्ट देखे उसके बाद मैसेंजर पे डाइवर्ट हो या व्हाट्सएप पे, ये आपका पैरामीटर है, तो इसे आपने चेक करना है। तो आप किससे चेक करेंगे कि न्यू मैसेजिंग कनेक्शंस की कितने नए लोगों ने आपके साथ कनेक्ट किया है वाया वाया मैसेजेस या वाया व्हाट्सएप। तो ये सारे पैरामीटर आप मैसेजिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। सेम उसी तरह आप उसकी कॉस्ट भी चेक कर सकते हैं कि एक मैसेज, एक मैसेंजर पे मैसेज या व्हाट्सएप पे मैसेज आप आपको कितने का पड़ा है, कितना चार्ज किया है, क्योंकि आपका जो मेन पैरामीटर है वो लोगों को मैसेंजर पे या व्हाट्सएप पे डाइवर्ट करना है। तो आपने ये चेक करना है कि मैं आ, मैं कितना पे कर रहा हूँ फेसबुक को, आ, वो मुझे आ, जो ऑडियंस जो मुझे मिल रही है, जो मैसेजेस पे आ रहे हैं, एक मैसेज करने पे मैं कितना कॉस्ट पे कर रहा हूँ फेसबुक पर। तो वो चीज़ आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि एक मैसेज जो है या एक मैसेंजर पे या व्हाट्सएप पे जो मैसेज आपको मिल रहा है उसकी आप कितनी कॉस्ट फेसबुक को पे कर रहे हैं। तो वो इस एट्रीब्यूट से आप चेक कर सकते हैं और एनालाइज कर सकते हैं और उस हिसाब से आप उसकी ऑप्टिमाइजेशन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट जो पैरामीटर्स हैं वो रिलेटेड टू वीडियो है। अगर आपका जो एड क्रिएटिव है वो वीडियो के फॉर्म में है तो आपको ये जानना निहायत ज़रूरी है कि आपने जो एड रन किया है in the form of video उसकी इंगेजमेंट कितनी है। अगर आप आपकी वीडियो की इंगेजमेंट हंड्रेड परसेंट है तो इससे आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन और मिल जाती है कि ये जिन्होंने हंड्रेड परसेंट आपका आपकी जो एड की वीडियो देखी है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। फर्दर आप इसे अपने कस्टम ऑडियंस में यूज़ कर सकते हैं, ऐसे लोगों को जिन्होंने वीडियो हंड्रेड परसेंट देखी हो या नाइन्टी फाइव परसेंट देखी हो, सेवेंटी फाइव परसेंट देखी हो, और उसके आप लुक अलाइक्स भी बना सकते हैं। ये क्या चीज़ें हैं ये बाद में हम डिस्कस करेंगे। फ़िलहाल जो चीज़ समझाने की है वो ये एट्रीब्यूट्स हैं कि आप इन्हें यूटिलाइज़ कर सकते हैं और करना चाहिए अपनी वीडियो एड्स में, ताकि आपको पता चले कि आपकी जो वीडियो एड है वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपकी कोई वीडियो एड है, आपने रन किया और उसकी जो इंगेजमेंट है वो कुछ इस तरह की है कि पचानवे परसेंट लोगों ने या पचहत्तर परसेंट या हंड्रेड परसेंट लोगों ने टेन परसेंट देखा है, और जो ज़्यादा मैक्सिमम लोग जो देख रहे हैं वो थ्री सेकंड पे देख रहे हैं या टू सेकंड देख रहे हैं या मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव परसेंट पे देख रहे हैं। मींस हंड्रेड परसेंट में से ट्वेंटी फाइव परसेंट आपकी वीडियो देखी जा रही है। तो इसका मतलब या तो आपके एड क्रिएटिव में मसला है या आपके प्रोडक्ट में मसला है। तो ये चीज़ें जब आपको पता नहीं होंगी, ये चीज़ें आप मॉनिटर नहीं करेंगे तो आप ऑप्टिमाइजेशन नहीं कर सकेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, इनका आपको पता होना चाहिए और इन्हें एनालाइज करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप वीडियो एंगेजमेंट को एनालाइज करते हुए यूज़ कर सकते हैं। फाइनल पार्ट में मैं आपको बता देता हूँ कि ये जितने भी पैरामीटर्स हैं वो आप कहाँ से निकाल सकते हैं। वो आ, कोई भी आ, आप कंपेन रन कर रहे हैं, ये चीज़ें हम बाद में भी सीखेंगे, लेकिन अभी टॉपिक चूँकि एट्रीब्यूट्स का है तो ये कहाँ से आप डिफरेंट एट्रीब्यूट्स एनालाइज करने के लिए निकाल सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने परफॉर्मेंस चेक करनी है अपने एड के हवाले से तो ये जो कॉलम्स का टैब नज़र आ रहा है उस पर आप क्लिक करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट डिफरेंट किस्म के जो मैट्रिक्स हैं वो ऑलरेडी बने हुए हैं। लेट से मैंने इंगेजमेंट चेक करनी है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा तो जितने भी इंगेजमेंट से रिलेटेड जितने एट्रीब्यूट्स होंगे वो आपके सामने आ जाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि पोस्ट रिएक्शन, पोस्ट कमेंट्स कितने आपके सेव हो चुके हैं, पोस्ट शेयर कितने किए हैं, link clicks कितने हुए हैं, पेज लाइक्स कितने हैं। इसके अलावा भी अगर आप चाहते हैं कि इसी एंगेजमेंट में मैं ये चेक करना चाहता हूँ कि मेरा सी पी एम क्या आया है, तो उसमें आप कस्टम कॉलम भी ऐड कर सकते हैं। कस्टम कॉलम किस तरह आपने ऐड करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें कॉलम में आप क्लिक करेंगे और सबसे एंड पे जाके यहाँ लिखा होगा कस्टमाइज़ कॉलम, इस पे क्लिक करेंगे तो जितने पैरामीटर्स मैंने आपको फेसबुक ऐड के हवाले से बताए हैं उसमें जो भी आपने मॉनिटर करना है जस्ट आपने इस पे सर्च करना है। लेट से मैं सी पी एम चेक करना चाह रहा हूँ तो मैं सी पी एम सर्च करूँगा तो सी पी एम आ जाएगा। अब सी पी एम इसी मैट्रिक्स में मैंने एंगेजमेंट के मैट्रिक्स में एनालाइज करना है तो मैंने जस्ट इस पर क्लिक करना है और अप्लाई पे एंटर कर देना है। उसके बाद मुझे ये सी पी एम भी बता देगा कि आपके जो इस एड का सी पी एम क्या आ रहा है। टू ट्वेंटी सिक्स जो है वो सी पी एम इस एड का आया हुआ है, मीन्स के हज़ार इम्प्रेशंस पे हज़ार इम्प्रेशन जो हैं वो फेसबुक ने मुझसे two twenty six rupees charge किए हैं। तो आप बने बनाए जो मैट्रिक्स हैं उनके ज़रिए भी एनालाइज़ कर सकते हैं और कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। जिस तरह यहाँ पे सी पी एम यहाँ पे आ, इस कॉलम में मौजूद नहीं था, लेकिन मैंने कस्टमाइज़ कर दिया। जो मैट्रिक्स मैंने एनालाइज़ करना था वो मैंने सी पी एम वहाँ से ऐड कर लिया। तो आप ये कर सकते हैं। तो ये थी बेसिक टर्मिनोलॉजीज़। इसके हवाले से भी कुछ दो तीन लेक्चर जो हैं वो थ्योरी बेस्ड होंगे। उसके बाद मैं प्रैक्टिकली आपको स्टार्ट से बिज़नेस मैनेजर सिखाऊंगा कि आपने पेजेस किस तरह क्रिएट करना है, पेज को लिंक कैसे करना है, एड अकाउंट किस तरह बनाना है। तो हर एक चीज़ में स्टेप बाय स्टेप जो है वो बेसिक से एडवांस लेवल तक आपको सिखाऊंगा। ये थ्योरी सिखाने का मकसद ये था कि इसके बगैर आप अपनी जितनी भी एड्स हैं वो उसे ऑप्टिमाइज़ नहीं कर सकते। टूल्स चलाना तो बहुत ईजी है, लेकिन ये जो इसके बिहाइंड जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं, टर्मिनोलॉजीज़ हैं, फेसबुक एड वर्क किस तरह करता है, क्या बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, वो सारी थ्योरी में आती हैं। और थ्योरी का समझना और हर एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करना ये निहायत ज़रूरी है। सो आज के लिए इतनी थ्योरी काफ़ी है। इंशाल्लाह अगले लेक्चर्स में भी मैं कुछ मज़ीद थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर करवाऊँगा। फाइनल पार्ट में हम इंशाल्लाह फिर प्रैक्टिकल की तरफ जाएंगे और सारी चीज़ें इंशाल्लाह कवर करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।